इसमें मेरे मट्रोटबाब मेरे भादे चावल दोनों को ने feedback लिया है कल रात को मैंने इंको वीगा के रख लिया था तो मेरे चाभल भी आप देख सकते हैं इंका कलर भी इनके सांद वैगनीготов अ पर पल कलर खitute ंजर्आ डभा रहें ज erosion आप सभी को मेरा प्यार्वरा पैला और नवसकार कैसे हैं आप आसा करती हूं आप सब लोग अच्छे होंगे बढ़िया होंगे और स्वस्ता होंगे हम भी बिल्कुल बढ़िया है आज ना मेरी ब्लॉग के सुभात हो रही है दिन के पौने एक बस गया है और आज मैं आप सभी लोग के साथ ना बहुत अच्छी एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जारी हूं हमारे वहां उसको बोलते हैं राजड और भटिया भी बोलते हैं कहीं कहीं जौला भात भी बोलते हैं पीलिय में इसको बहुत ज्यादा प्रियोग किया जाता है जिसको भी जौन्डी से पीलिया होता है तो उसको भटिया दिया जाता है या जौला दिया जाता है राजड दिया जाता है उससे में पेट करें बहुत ही अच्छा होता है इसके बहुत अच्छे बेनिफिट है तो तो आप लोगों को आज बताते हैं हमारे वहां राजड कैसे मनाते हैं हमारे वहां जो कैसे बनाते हैं भटिया कैसे बनाते हैं वह सारी चीजे में आपको बताते हो तो आप बने रहना हमारे साथ और किस-किस ने खाया है या लोगों के जिस ने भी नाम सुना है तो आप बट और एक कटोरी ले लिए हैं मैंने चावल दोनों को हम अब एक भगवनी में डालते हैं और अच्छे से धो लेते हैं इनको नो हम इनके जो गंदा पानी है उसको दो लेंगे उसके बाद हम इनको भीगोनी के लिए डालते हैं पूरी रात डालेंगे आज अभी सामका इनका कलर भी इनके साथ बैगनी बैगनी हो गया परपल कलर के हो गये तो इनको पीसते हैं सबसे पहले और आपको दिखाते हैं सबसे पहले हम कड़ाई ले ले लेते हैं इसको बनाने के लिए सबसे पहले लोही की कड़ाई लोही की कड़ाई में इससे अच्छा बनता है औ अब दालते हैं पानी नाएं पानी बॉइल के लिए रग दिया है इस ही जाय में डाल लेते हैं लग बटको पीस लेते हैं यह मैंने पीछ लिये हैं भट और चावल दोनों को मैंने अच्छे से ग्राइड कर दिया है इधर मैंने बॉयल होने के लिए कड़ाय में पानी रग दिया है पानी मेरा जो गर्म हो जाएगा ना बॉयल होने लग जाएगा तो उसके बाद हम इसको डालेंगे तो दोस्तों पानी मेरा बॉयल हो चुका है और आप देख सकते हो ना यह मेरा जो बैटर है उसको हम इसमें डाल देते हैं और इसको हम पकने के लिए छोड़ देंगे कम से कम इसको हम आधा गंटा पकाएंगे तो मेरा जो जोला है ना वो पक जाएगा इसको जोला बोलते हैं और कहीं भट्या बोलते हैं आपके इंहां क्या बोलते हैं आप मुझे कम Boost करके सकते हैं और किस किस मैं आज इसको देख की खानी क करीजा, इसको देखते ही मुह पानी आ जाता है इतना टेश्टी होता है दोस्तों यह मेरा बनने लगया है जौला और भात साथ में इसमें कुछ लोग जोली भी बनाते हैं पर आज मैं भी बनाओंगी थोड़ी जोली और चावल क्योंकि मेरा जो बच्चे ना वो कम पसंद करते हैं इसको और मुझे बहुत ही टेश्टी लगता है यह इसमें कुछ भी डालने की जर्वनी है इसमें नमक मिर्च कुछनी खाली भटाओं को ही गर्म पानी में भटाओं चावल मिक्स करके पकाया जाता है यह पीलिये के लिए बिल्कुल वैस्ट दबाई है जब किसी को भी पीलिया होता है तो इसको जरूर देते हैं जौलाभाद इसकी तासिर ना ठंडी होती है तो इस जब तक मेरा पखता है तो तक मैं इसके लिए हरा नमक पीश लेती हूं जोला भी मेरा पखने लग गया है इसको देख सब्सक्राइब अब इसमों उबाला जाता है तो हम इसको जीरो मां पकाएंगे मेरी कड़ाई ना बिल्कुल फुल हो गई है इससे यह पूरा उपर को उबाला रहा है और इसको टाइम टाइम पर हिलाते रहते हैं नी तो इसमें गांड बन जाएंगी तला लग सकता है यह जब तला लगता है ने इसके कुराणी बहुत टेस्टी होती है यह है हमारे यहां का राजड और जौला भात या भटिया आप इसे कुछ भी बोल सकते हैं आपके वहां जो इसको बोला जाता है है तो मैं पीछने जारे हो हरा नमक इसा के लिए मुझे हरी से मैं दो धाके इनको धोके इस मने रख देती हूं हमेशा तो जक promet अंसन का नमक नुझे 那我們 मिखना तो हमें इसमें हरी मिटे होता है हरे धन्यका जो नमक होता है तो इसको आप इसे हां से चुन लेते है या आप इसको चाकु से काटने सकते हैं पर मैं ऐसी पीस हूंगी इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा धनीय के दाने और नमक और हल्दी यह मेरा जो नमक है बहुत की अच्छी कुछ भूआते हैं इसमें बहुत पेश्का आप रहे धन्यय का और हरे भीज़ का और श्राप बोचार पत्ते पोदीने के भी मिला सकते हैं मेरे पास सूखा पोदीना है तो मैं इसमें हलका पोदीना भी डालूँगी यह पोदीना मैंने सुखा के इसका पाउर करके रखता है तो इसको भी हमें से मिक्सी रखते हैं मेरा नमक भी तयार हो चुका है पीसी नों को यहाँ मेरा भट्या भी पकने लग गया आप देख सकते हैं इसमें कितना अच्छा सा कणलर आने लग या है और यह नीचे से ना तला लगता है तो इसको बार-बार हिलाना पड़ता है जब तक मेरा भटिया पड़ता है तब तक मैं चामल डाल देती हूं एक उकर में चामल पगाने लिए रग देता हैं तो मेरा जोला इसको टाइम टाइम पर हिलाते रहते हैं तो यह तला लगने लग जाएगा और इसमें नामाग मिर्ट से या कुछ भी डालने की जरूर नहीं होती है इसको सिर्फ ऐसे बॉइन के आजाता है और ऐसी इसका बहुत अच्छा टेश्ट आता है और साथ में यहाना थोड़ी सी जोली भी दाएगए तो कि तो कि अ तो यह मेरा बटिया हो गया तैयार और और इसमें मलाई लगी है आप में जोली और पीसा हुआ नमक इसको नहीं ऐसे मिलागे खाते हैं इसमें तो दस्तों तो यह मेरी आज भटका जॉला और भात रेडी हो चुका है तो आप लोग भी बनाना और बहुत है अच्छी होती है बटका जॉला भात राजड तो आज की जो रेसिपी है आप सभी लोग को कैसे लगी कमेंट करके बताएं अगर अच्छी लगे तो लाइक करना अपने दोस्